नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का video हमारा inverter के Wiring के बारे में। दोस्तों यहाँ पे आप एक switch Board देख रहे हैं, इसी switch Board में हम inverter का Wiring करना सीखेंगे। तो कैसे Wiring करेंगे दोस्तों, देखिए यहाँ पे जो हमारा switch Board है इसके साथ में तीन लोड कनेक्ट है और एक पावर सॉकेट, ठीक है। तो यहाँ पे फ़ैन और इस बल्ब को हम inverter के साथ कनेक्ट करेंगे और ये जो बल्ब है और ये पावर सॉकेट, इसको हम नॉर्मल पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट करके रखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपको switch Board का Wiring करना नहीं आता और आप सीखना चाहते हैं कि किस प्रकार से हम switch Board का Wiring करते हैं, तो दोस्तों उसके लिए मैंने video बनाया हूँ। उस video में मैंने explain किया हूँ कि ये जो switch Board है उसको किस प्रकार से Wiring किया गया है, ठीक है। तो आप उस video को देख सकते हैं, उस video का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है दोस्तों। अब देखिए ये जो switch Board है इसका पावर सप्लाई इस एमसीबी के द्वारा जा रही है, ठीक है दोस्तों। अब जो हमारा switch Board है इसी में हमें inverter का Wiring भी करना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे हमें inverter की Wiring करना है, तो हमें यहाँ पर एक inverter की जरूरत पड़ेगी और एक बैटरी की, ठीक है दोस्तों। अब जो हमारा inverter है इसको इनपुट पावर सप्लाई देना है, तो इनपुट पावर सप्लाई देने के लिए हम यहाँ पर एक पावर सॉकेट का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले हमारा जो पावर सॉकेट है उसका Wiring कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पावर सॉकेट का Wiring बहुत ही आसान है, बस आप अच्छे से देखिएगा, ठीक है। तो जो हमारा पावर सॉकेट है इसमें एक switch है और यहाँ पे फाइव पिन का एक टॉप है, ठीक है दोस्तों। तो हम क्या करेंगे कि ये जो switch है इसको फेज सप्लाई देना है, ठीक है। तो यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इस switch के ऊपर वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब जो हमारा फाइव पिन का टॉप है, अब उसके दाहिने साइड में ये वाली जो पिन है, ठीक है, ये वाली, इस पिन को हमें फेज सप्लाई देना होता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इस पिन के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। अब जो लेफ्ट साइड का जो पिन है उसमें हमें न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है, तो हम क्या करेंगे कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इस पिन के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पर हम अर्थिंग दे देंगे, ठीक है। ये जो मोटा वाला पिन होता है उसमें हमें अर्थ को कनेक्ट करना पड़ता है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा जो पावर सॉकेट था उसका कनेक्शन कर दिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो हमारा inverter होता है उसको दो इनपुट पावर सप्लाई दिया जाता है, पहला तो मेन पावर सप्लाई से और दूसरा बैटरी से। तो सबसे पहले हम इसको मेन पावर सप्लाई दे देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम मेन पावर सप्लाई देने के लिए एक प्लग टॉप का इस्तेमाल करेंगे। अब हमें क्या करना है दोस्तों, देखिए दोस्तों यहाँ पे आप एक वायर देख रहे हैं, ठीक है। ये क्या होता है, इनपुट पावर सप्लाई का वायर होता है, ठीक है दोस्तों। तो आपको क्या करना है कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके प्लग टॉप के साथ कनेक्ट कर देना है। प्लग टॉप में तीन पिन होती है, ठीक है दोस्तों। और जो वायर आएगा उसमें भी तीन वायर होंगे। आपको कुछ नहीं करना है, एक वायर को यहाँ पे कनेक्ट कर देना है, दूसरे वायर को यहाँ पे, और एक जो एक ग्रीन कलर का या फिर येलो कलर का वायर होगा उसको आपको मोटे वाले पिन के साथ कनेक्ट कर देना है, ठीक है। अब जो हमारा inverter है उसको बैटरी से भी पावर सप्लाई देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक रेड वायर है और एक ब्लैक वायर है, ठीक है। तो रेड वायर को क्या करना है, आपको बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना है, ठीक है। और जो ब्लैक वायर है उसको बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना है, ठीक है दोस्तों। अब देखिए अब हमें इस inverter से आउटपुट सप्लाई लेके जाना है। कहाँ पे लेके जाएंगे दोस्तों, ये जो हमारा switch Board है उसमें। उससे पहले हम क्या करते हैं कि यहाँ पे जो हमारा पावर सप्लाई कनेक्ट था इस फैन के लिए और जो बल्ब के लिए, उसको हम रिमूव कर देते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारा फैन था इसको पावर सप्लाई देने के लिए यहाँ पर एक वायर कनेक्ट है, ठीक है, ये वाली वायर। तो हमें इस वायर को रिमूव करना पड़ेगा, तो हम इसको निकाल लेते हैं, ठीक है। उसके बाद ये वाला बल्ब को भी हमें inverter के द्वारा पावर सप्लाई देना है, तो इसका इनपुट पावर सप्लाई ये वाली वायर हो गई, ठीक है।
तो इस वायर को भी हमें यहाँ से रिमूव करना पड़ेगा, तो यहाँ से रिमूव कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हमने फ़ैन के लिए और जो बल्ब के लिए पावर सप्लाई जा रही थी उसको हमने रिमूव कर दिया। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये जो हमारा switch Board है इसमें मेन पावर सप्लाई आई है। ठीक है, और इस मेन पावर सप्लाई के द्वारा केवल ये इंडिकेशन लैंप और ये लैंप और ये सॉकेट काम करेगा। ठीक है, बाकी ये जो लैंप है और ये जो फ़ैन है वो काम नहीं करेगा। तो इसको पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा inverter है उसके द्वारा पावर सप्लाई देंगे। ठीक है दोस्तों, ये जो हमारा switch Board है उसमें inverter का पावर सप्लाई लेके जाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक टू पिन प्लग टॉप का उपयोग करेंगे। तो दोस्तों ये जो हमारा प्लग टॉप है उसका दाहिने वाले पिन के साथ एक वायर को कनेक्ट करके हम क्या करेंगे कि हमारा जो switch है ये वाली उसमें कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, तो क्या हो गया इससे हमारा जो फैन था उसको इनपुट पावर सप्लाई मिल गया। अब यदि हम इस switch को प्रेस करेंगे तो क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए रेगुलेटर के द्वारा फैन में चली जाएगी और जो हमारा फैन है वो ऑन हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, दोस्तों एक बात हमेशा याद रखना, हम inverter से केवल फेस सप्लाई का इस्तेमाल करते हैं, न्यूट्रल सप्लाई का इस्तेमाल नहीं करते हैं। न्यूट्रल सप्लाई जो रहेगा हमारा जो मेन पावर सप्लाई है वही वर्क करेगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमें न्यूट्रल सप्लाई लेके जाने की जरूरत नहीं है, केवल फेस सप्लाई लेके जाना है। ठीक है दोस्तों, अब जो हमारा ये बल्ब है इसको भी हमें inverter के द्वारा पावर सप्लाई देना है। ठीक है, तो इसके लिए भी हम क्या करेंगे कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि switch के इनपुट टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, अब क्या होगा, यदि हम इस switch को और इस switch को ऑन करते हैं तो क्या होगा, ये जो फ़ैन है और ये जो लैंप है वो inverter के द्वारा ऑन हो जाएगी। ठीक है, और बाकी जो switch है वो सब मेन पावर सप्लाई के द्वारा काम करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब यदि आपके घर का मेन पावर सप्लाई चली जाती है तो आपका जो ये बल्ब है और ये जो फ़ैन है वो दोनों के दोनों ऑन रहेंगे, बाकी सब बंद हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों हम inverter का Wiring करते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको सब कुछ explain कर दिया हूँ। दोस्तों यदि अभी भी आपको कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और I hope कि आपको ये video अच्छा लगा होगा। दोस्तों यदि आपको ये video अच्छा लगा तो प्लीज़ इस video पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस video को देखने के लिए धन्यवाद।